जी हाँ दोस्तों, स्वागत है आपका SbG Channel. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे APSU University के 1st semester time table के बारे में। जी हाँ दोस्तों, अवधेश प्रताप सिंह यूनिवर्सिटी का टाइम टेबल जारी कर दिया गया है फर्स्ट सेमेस्टर का। अगर आप फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं, M A, M com, M S C, M H S C, P G D C A, इस तरह से आप अगर आप फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं तो आपका टाइम टेबल यानी कि आपकी परीक्षा की तारीख की घोषणा हो चुकी है। तो जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, अवधेश प्रताप सिंह यूनिवर्सिटी के द्वारा टाइम टेबल जारी किया गया है। यहाँ पर लिखा गया है, विषय विषय में लिखा गया है कि स्नातकोत्तर प्रथम सेमेस्टर नियमित सेमेस्टर परीक्षा दिसंबर 2021 विषय। जैसा कि आपको पता है कि यहाँ पर फर्स्ट सेमेस्टर की परीक्षाएँ शुरू हो चुकी है काफ़ी यूनिवर्सिटी की, और APSU University के परीक्षा फॉर्म भी यहाँ पर भरे जा रहे थे फर्स्ट सेमेस्टर के। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो फर्स्ट सेमेस्टर का जो परीक्षा का टाइम टेबल आ चुका है, यहाँ पर दोस्तों कौन-कौन सी परीक्षाओं का टाइम टेबल आया है वो हम देख लेते हैं। तो जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि अवधेश प्रताप सिंह यूनिवर्सिटी का सबसे पहले हम टाइम टेबल देखेंगे एमए का, ठीक है। एमए का हम टाइम टेबल देख लेते हैं, एमए हिंदी फर्स्ट सेमेस्टर, ठीक है, so sorry MA first semester का है। और यहाँ पर जो 12 मार्च से परीक्षाएं आपकी शुरू हो जाएंगी। Hindi, English, Sanskrit, political science, economics, sociology, history, geography, ये सभी के जो टाइम टेबल हैं जो कि यहाँ पर आपकी 12 मार्च को होगी, इन सभी सब्जेक्ट की 14 मार्च को होने वाली है। इसके बाद में अगर हम बात करें यहाँ पर 16 मार्च को परीक्षाएँ करवाई जाएंगी, 21 मार्च को परीक्षाएं करवाई जाएंगी एमए के, ठीक है। इसके बाद में अगर दूसरा सब्जेक्ट अगर हम देखें तो M com first semester timing यहाँ पर रखी गई है 1 बजे से 4 बजे तक, और 12 मार्च से ही इनकी भी परीक्षाएं शुरू कर दी जाएंगी। जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि 12 मार्च से परीक्षाएं शुरू हो जाएंगी और 21 मार्च तक ये परीक्षाएं चलने वाली हैं। इसके बाद में अगर हम बात करें M H S C food nutrition, ठीक है, एम एच एस सी की बात करें तो इनकी भी 12 मार्च से शुरू हो जाएंगी और 21 मार्च तक इनकी परीक्षाएं चलने वाली हैं। इसके बाद में अगर हम बात करें यहाँ पर M S W first semester, तो एम एस डब्ल्यू की भी परीक्षा 12 मार्च से शुरू हो जाएंगी और यहाँ पर 21 मार्च तक की परीक्षाएं चलने वाली हैं। इसके बाद में अगर हम यहाँ पर बात करें M S C first semester, M S C first semester की भी 12 मार्च से परीक्षाएं शुरू हो जाएंगी यहाँ पर, और यहाँ पर 14 मार्च को परीक्षाएं करवाई जाएंगी। इसके बाद चौदह मार्च, चौदह मार्च के बाद में हो गया 16 मार्च, 21 मार्च हो गया, 23 मार्च को एम एस सी की सभी परीक्षाएं समाप्त हो जाएंगी। इसके बाद में अगर हम बात करें P G D C A, P G D C A की अगर बात करें तो इनकी भी 12 मार्च से शुरू हो जाएंगी और 21 मार्च तक इनकी परीक्षाएं चलने वाली हैं, ठीक है। इसके बाद में अगर हम बात करें M B A first semester की तो 12 मार्च से शुरू हो जाएंगे परीक्षाएं और 30 मार्च तक ये परीक्षाएं चलने वाली हैं। इसके बाद में अगर हम यहाँ पर बात कर लेते हैं C B C S first semester, अब इसका मतलब क्या है दोस्तों, अभी जो मैंने टाइम टेबल आपको बताया था वो कॉलेज स्टूडेंट के लिए आपको बताया था, ठीक है। अभी मैंने आपको जो टाइम टेबल बताया वो कॉलेज स्टूडेंट के लिए बताया था, लेकिन अब जो हम टाइम टेबल देखेंगे वो C B C S student के लिए देखेंगे। अभी हमने कॉलेज का देखा था जिन्होंने कॉलेज में एडमिशन लिया था, लेकिन सी बी सी एस में जिन्होंने एडमिशन लिया यानी कि डायरेक्ट जिन्होंने यूनिवर्सिटी में ही एडमिशन लिया था, कहाँ पर दोस्तों, डायरेक्ट यूनिवर्सिटी में ही एडमिशन लिया था, अब उनकी हम देखेंगे तो इनके भी एग्जाम एम कॉम के 12 मार्च से शुरू हो जाएंगे और यहाँ पर जो 21 मार्च तक चलेंगे। एम बी ए की अगर हम बात करें तो 12 मार्च से 30 मार्च तक ये एग्जाम चलने वाले हैं।
और यहाँ पर एमबीए का भी यहाँ पर जो टाइम टेबल है बारह मार्च से पच्चीस मार्च तक एग्जाम चलेंगे। यहाँ पर जो क्लियर नहीं है यहाँ पर, लेकिन M B A, H R D, M B T A सभी के एग्जाम शुरू हो जाएंगे। M A Hindi, M A business economics, M A English, इन सभी के भी बारह मार्च से शुरू हो जाएंगे, इक्कीस मार्च तक ये परीक्षाएं चलने वाली हैं। इसके बाद में अगर हम बात करें एम ए के, M A psychology, M A सभी की जो परीक्षा हैं दोस्तों, फिलोसफी की भी जो परीक्षा है, एम ए योगा की भी जो परीक्षा है फर्स्ट सेमेस्टर की, जो कि बारह मार्च से इक्कीस मार्च तक चलने वाली हैं। अब C B C S student यानी कि जिन्होंने यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया उनकी एम सी ए की बात करें, एम एस सी फिजिक्स की बात करें बारह मार्च से इक्कीस मार्च, एम एस सी मैथमेटिक्स बारह मार्च से इक्कीस मार्च, एम एस सी केमिस्ट्री बारह मार्च से इक्कीस मार्च तक चलेंगी। इसके बाद M S C microbiology, M S C environment biology, M S C biotechnology, इनकी भी बारह मार्च से इक्कीस मार्च तक की परीक्षाएं चलने वाली हैं। इसके बाद M S C computer science, M S M tech computer science बारह मार्च से इक्कीस सॉरी ये तेईस मार्च तक ये परीक्षाएं चलेंगी, ठीक है। इसके बाद M S C biochemistry, M S W first semester, P G D C A, P G D C A की भी जो परीक्षा हैं, जो सभी बारह मार्च से इक्कीस मार्च तक परीक्षाएं चलने वाली हैं। ये यही थी परीक्षाओं का टाइम टेबल जो मैंने आपको पूरा बता दिया है, पूरा पीडीएफ है दोस्तों, जो कि मैंने टेलीग्राम ग्रुप में प्रोवाइड करा दिया है, इसको आप टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस वीडियो को शेयर कर दीजिए सभी के साथ में, कोई भी डाउट हो कमेंट करें, इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया फॉलो कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए वीडियो को यहीं पर करते समाप्त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।